सो गाइस, अगर आप लोग अपने स्मार्टफोन में जब आप लोग अपने फ़ोन का अपडेट चेक करते, अपडेट वगैरह करते, तो आप लोग को नो नेटवर्क कनेक्शन का शो करता है। तो कैसे आप लोग इसे फिक्स करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। आप लोग को पता है कि ये जो एरर आ रहा है बेसिकली वो आ रहा है नेटवर्क कनेक्शन की वजह से, ठीक है। या फिर कभी-कभी क्या होता है कि हम लोग रिस्ट्रिक्शन लगा देते हैं डाटा में, तो भी इस टाइप का इशू आता है। तो एक बार आप लोग अपने फ़ोन का नोटिफिकेशन बार पे क्लिक करें और एक बार एरोप्लेन मोड पे टिक करें, फिर इसको अनटिक करें, फिर से ट्राई करें, काफ़ी चांस है कि प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। या फिर नेटवर्क में गलत एक्टिविटी की वजह से भी इस टाइप की प्रॉब्लम आ सकती है। तो आप लोग अपने फ़ोन में रीसेट सेटिंग्स पे जाइएगा, देन आप लोग एक बार नेटवर्क सेटिंग्स को रीसेट कर देना है। इसमें जो भी गलत एक्टिविटी हुई होगी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आप लोगों की प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी, ठीक है। तो यह तरीका आप लोग यूज़ कर सकते हैं, इसमें आप लोग का डाटा डिलीट नहीं होगा। या फिर एक बार आप लोग अपने फ़ोन की जो आल सेटिंग्स होती है उसे भी रीसेट कर सकते, इसमें भी आप लोग का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा। तो यह मेथड को यूज़ करना है, डेफिनेटली आप लोगों की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, Jai Mata Di.